नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
किसानों के समर्थन में आईएनएलडी विधायक अभय सिंह चौटाला ने हरियाणा विधानसभा से दिया इस्तीफा, स्पीकर ने किया स्वीकार। जी हां, कृषि कानूनों को लेकर किसानों का विरोध प्रदर्शन शांत नहीं हो रहा है। गणतंत्र दिवस के मौके पर किसान नेताओं को दिल्ली में शांतिपूर्ण तरीके से ट्रैक्टर रैली निकालने के लिए इजाज़त मिली थी, लेकिन दिल्ली में मंगलवार को कई इलाकों में हिंसा के साथ ही संपत्ति का नुकसान हुआ है। पुलिस ने किसान नेताओं के साथ ही उपद्रवियों समेत कुल 22 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर मामले की जांच कर रही है। इस बीच किसानों के आंदोलन को लेकर खबर हरियाणा से है। इंडियन नेशनल लोकदल यानी आईएनएलडी नेता व ऐलानाबाद से विधायक अभय चौटाला ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। उनके इस्तीफे के बाद हरियाणा के विधानसभा स्पीकर ज्ञानचंद गुप्ता ने इनका इस्तीफा भी स्वीकार कर लिया है। वहीं इसके पहले अभय चौटाला इस महीने स्पीकर को एक, एक पत्र लिखा था जिसमें उन्होंने कहा था कि इन सभी हालातों को देखते हुए अगर केंद्र सरकार तीनों काले कानूनों को 26 जनवरी तक वापस नहीं लेती है तो इस पत्र को विधानसभा से उनका त्यागपत्र समझा जाए, क्योंकि ऐसी परिस्थिति में विधानसभा में उनकी मौजूदगी का कोई महत्व ही नहीं रह जाता। Farmers ट्रैक्टर रैली में दिल्ली हिंसा को लेकर 22 लोगों के खिलाफ हुआ एफआईआर दर्ज। किसान नेता राकेश टिकैत का भी नाम है उसमें शामिल। जी हां, आपको बता दें कि कृषि कानूनों के विरोध में किसानों को गणतंत्र दिवस के मौके पर शांतिपूर्ण तरीके से ट्रैक्टर रैली निकालने के लिए दिल्ली पुलिस की तरफ से इजाज़त दी गई थी, लेकिन दिल्ली में जमकर उत्पात के बाद हिंसा हुई, जिस हिंसा में सरकारी और प्राइवेट संपत्ति का नुकसान हुआ है, तो वहीं करीब 300 पुलिस वाले घायल भी हुए हैं। घटना के बाद से ही दिल्ली पुलिस उपद्रवियों के साथ साथ किसान नेताओं समेत कुल 22 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। एफआईआर में किसान नेता दर्शनपाल सिंह, राजेंद्र सिंह, बलविंदर सिंह राजेवाल, बूटा सिंह बुर्जगील और जोगिंदर सिंह उग्रा, स्वराज इंडिया के अध्यक्ष और kisan andolan में सक्रिय रहे योगेंद्र यादव के साथ ही बीकेयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत का भी नाम शामिल है। पुलिस सूत्रों की माने तो पुलिस जल्द ही इन किसान नेताओं से पूछताछ के लिए उन्हें बुला सकती है। भाकियू नेता राकेश टिकैत का वीडियो हुआ वायरल, कहा मैं अपनी गलती स्वीकार करूंगा। जी हां, गणतंत्र दिवस पर दिल्ली किसान ट्रैक्टर रैली के दौरान हुए उपद्रव के बाद अभी भी गाजीपुर बॉर्डर पर किसान डटे हुए हैं। इसी बीच भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता का एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें टिकैत किसानों से कह रहे हैं कि सरकार कैड़ी पड़ रही है, डंडा ले आना, लाठी गोली भी साथ रखना।
वीडियो वायरल होने के बाद अब राकेश टिकैत ने अपनी गलती मानते हुए सफाई दी है। राकेश टिकैत ने सफाई देते हुए कहा कि हमने अपनी लाठी लाने को बोला था, मुझे लाठी बिना झंडा दिखाएं। उन्होंने कहा कि मैं अपनी गलती स्वीकार करता हूं। भाकियू नेता राकेश टिकैत ने कहा कि ट्रैक्टर रैली में कुछ अशिक्षित ट्रैक्टर चला रहे थे, उन्हें दिल्ली के रास्ते के संबंध में जानकारी नहीं थी। प्रशासन ने उन्हें दिल्ली का रास्ता बताया था। सभी किसान दिल्ली जाकर घर लौटे हैं। हालांकि अनजाने में कुछ लोग लाल किले पर चले गए। बीसीसीआई चीफ सौरव गांगुली की फिर तबीयत बिगड़ी, अपोलो अस्पताल में किया गया उनको भर्ती। जी हां, बीसीसीआई चीफ और भारतीय क्रिकेट टीम के सफल कप्तान रहे सौरव गांगुली की तबीयत एक बार फिर से बिगड़ गई है। दादा की तबीयत खराब होने के चलते उन्हें कोलकाता के अपोलो अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। डॉक्टरों की टीम उनकी देखभाल कर रही है। खबर है कि सीने में दर्द की शिकायत के बाद सौरव गांगुली को अस्पताल में एडमिट किया गया है। समाचार एजेंसी एएनआई ने बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली के कोलकाता के अपोलो अस्पताल में एडमिट होने की पुष्टि करते हुए बताया कि सीने में दर्द होने के बाद बीसीसीआई प्रमुख सौरव गांगुली को कोलकाता के अपोलो अस्पताल में भर्ती कराया गया। अभी नहीं मिलेगी ठंड से राहत, इन राज्यों में बढ़ेगा शीतलहर का प्रकोप। जी हां, राष्ट्रीय राजधानी सहित पूरे उत्तर भारत में सर्द हवाएं चल रही हैं, जिसके कारण कई इलाकों के न्यूनतम तापमान में गिरावट दर्ज की जा रही है। कोहरे और शीतलहर के चलते कई राज्यों में ठंड का प्रकोप काफ़ी बढ़ गया है और उत्तर भारत के कई हिस्सों में रात और सुबह के समय में कोहरे के कारण विजिबिलिटी भी कम रहती है। इसी बीच मौसम विभाग का कहना है कि आने वाले कुछ दिनों में ठंड का प्रकोप इसी तरह से जारी रहेगा। घना कोहरा और शीतलहर के कारण परेशानियां बढ़ेंगी। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने कहा कि इस सप्ताह शीतलहर और घने कोहरे के बीच उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ और उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में तापमान में गिरावट आएगी। आईएमडी ने अपने अखिल भारतीय मौसम बुलेटिन में कहा कि उत्तर भारत के कई राज्यों में घना कोहरा छाया रहेगा और अगले तीन से चार दिनों के दौरान तापमान में गिरावट आने की उम्मीद है।